हलो फ्रेंड्स मैं हूं अलताफ और आप देख रहे हैं फीफा फूस संदीप सिंग को लेकर महराष्ट के गुरह मंतरी अनील देशमुक ने एक ट्वीट किया है वो यह है वो ट्वीट में लिखते हैं कि आज कांग्रेस का एक प्रतिनीधी मंडल मुझसे मिला संदीप सिंग और बीजेपी के बीच संबंधों की जांच की मांग की जिसने पीएम मोदी की बायोपीक बनाई ड्रक्स के साथ भी उसका संबंध है हम ये निवेदन CBI के पास भेज रहे हैं यानि कि संदीप सिंग जो चुरू से ही suspicious activity करते नजर आ रहे हैं इस case में और कोई भी संदीप सिंग को जान नहीं रहा बतोर सुशान के दोस्त और सुशान के परिवार ने भी नहीं पहचाना ना कि रिया चक्रवर्ती ने पहचाना और यही बात चुरू से एक खटक रही है सभी को की संदीप सिंग है कौन जो अपने आपको सुशान का दोस्त बता रहे हैं अब कांग्रेस ने ये आवाज उठाई है और गृह मंत्री अनिल देश्मुक को उनों ने निवेदन दिया है कि इसकी जांच होनी चाहिए कि संदीप सिंग कौन है इनों ने फिल्म पी एम मोदी बनाई थी और इनका ड्रक्स के साथ भी एक कनेक्शन जुड रहा है तो इन इन से पूश्टाच होनी चाहिए इनकी जांच होनी चाहिए अच्छे से ये निवेदन दिया है और इस निवेदन को अनिल देश्मुक ने सीबी आई को देने की बात कही है सुशान सिंग राजपुत मामले की तमाम जानकारी पाने के लिए आप मेरे साथ बने रहे हैं